लोग अफसोस से कहते हैं कि कोई किसी का नहीं, जी हाँ, कोई किसी का नहीं, लेकिन कोई ये नहीं सोचता कि हम किसके हुए दोस्तों, इंसान की फित्रत ही कुछ ऐसी है, कि जब उसकी जरूरत बदल जाती है, तो उसका आपसे बात करने का तरीका भी बदल जाता है जब बात किसी की अच्छाई की चल रही हो तो सब खामोश रहते हैं लेकिन चर्चा अगर किसी की बुराई का हो तो गूंगे भी बोल उटते हैं किसी इनसान की फित्रत को पहचानना नामुम्किन हो गया है क्योंकि यहां लोग जरूरतों के हिसाब से अपने चेहरे बदलते हैं अपने की ये सो गुनाहों पर परदे डाल कर हर शक्स कहता है कि जमाना बड़ा खराब है अगर कोई शक्स जिस पर आप सबसे ज्यादा भरुसा करते हों वह आपको धोका दे दे ये आपकी मदद के समय पलट जाए तो ये मैं सोचिएगा कब है इंसान बदल गया हकीकत तो ये है कि उसका नकाब उतर गया दोस्तों जब बुरा वक्त आता है तो ऐसे लोगों के नकाब उतरते हैं तो ये बुरा वक्त बुरा नहीं है बत्ती भगवान के लिए खरीते हैं और खुश्बू खुद की पसंद की ताय करते हैं अगर ढूड़ना ही है तो परवा करने वालों को ढूड़िये क्योंकि इस्तिमाल करने वाले तो खुद ही आपको ढूड़ लेंगे यूँ असर डाला है कुछ मतलबी लोगों ने इस दुनिया पर कि प्रणाम भी करो तो लोग समझते हैं जरूर कोई काम होगा दोस्तो हमेशा अपने हिसाब से जिंदिगी जीओ लोगों की सोच का क्या वो अता समय समय पर बदलती है चाय में मक्खी गिरे तो चाय फैक देते हैं और अगर घी में गिरे मक्खी तो मक्खी को फैक देते हैं लोगों का काम है कहना सिर उठा कर चलोगे तो लोग कहेंगे कि अकड़ कर चल रहा है सिर जुका कर चलोगे तो लोग कहेंगे कि किसी की तरफ देखता तक नहीं तो कभी ऐसे लोगों की फिकर मत कीजिए वो कीजिए जो आपकी मन की आवास कहती है क्योंकि दुनिया में हर चीज उठाई जा सकती है दोस्तो सिवाए गिरी हुई सोच के कच्रे में फेकी गई रोटियां रोज ये बया करती हैं कि पेट भरते ही इंसान अपनी अकाद भूल जाता है पैरों की मोच और छोटी सोच हमें आगे बढ़ने नहीं देती तूटी कलम और दूसरों से जलन हमें अपना भाग के लिखने नहीं देती काम का आलस और पैसो का लालच हमें महान नहीं बनने देता और अपना मजब उचा और गैरों का मजब उचा ये सोच कभी हमें एक इंसान बनने नहीं देती ये जिन्दगी भी बड़ी अजीब है एक तरफ कहती है कि सबर का फल मीठा होता है वहीं दूसरी तरफ ये कहती है कि वक्त कभी किसी का इंतजार नहीं करता दोस्तों वीडियो के अंद में आपसे यही गुजारिश करना चाहूंगा कि यदि आपके चंद मीठे बोलों से किसी का रक्त बढ़ता है किसी को खुशी मिलती है तो वह भी किसी रक्त दान से कम नहीं है यदि आपके दौरा किसी की पीट थप थपाने से उसकी थकावट दूर होती है उसका मनोबल वड़ता है तो दोस्तों यह काम भी किसी श्रमदान से कम नहीं है ठीक उसी तरह यदि आप कुछ भी खाते समय उतना ही प्लेट में लें कि जितना खाना हो कुछ भी व्यर्थ ना जाए तो दोस्तों यह भी अपनी तरह का एक अन्य दान है अगर आप अपने जीवन में परिवर्थन चाहते हैं तो आज अभी और इसी वक्त से प्रियास करना शुरू कीजिए अगर अपने सपने पूरे करने हैं अपना लक्ष हासिल करना है तो यह बात अपने दिमाग में उतार लो कि सपने के लिए बिना मेहनत की नीद चाहिए लेकिन लक्ष हासिल करने के लिए बिना नीद की मेहनत चाहिए यदि इस वीडियो में कही गई बातों से आप सहमत हैं तो इस वीडियो को अपने मित्रों और परिचितों के साथ शेयर करके हमारे इस प्रयास का हिस्सा बने तो अपने लक्ष की तरफ सकारात्मक सोच के साथ बरते चलिए मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्मक उर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक नई दिशा सुनते रहिए मन की आवाज